Hello friends friends UP scholarship से रिलेटेड एक लेटेस्ट अपडेट निकलकर सामने आ रही है जो आप लोगों को जानना चाहिए। इसकी वजह से जो है आप लोग बहुत सारे क्वेश्चंस भी हमें सेंड कर रहे हो जिसमें आप लोगों का कमेंट रह रहा है कि पेंडिंग बाय जो है पीएफएमएस बताया जा रहा है, ये क्या है, और इसी से रिलेटेड जो है एक अपडेट है जो मैं आज इस वीडियो में बताऊंगी। इसके साथ साथ कुछ क्वेश्चन हमें ये सेंड किए गए हैं, जैसे एक सुनील राजपूत है, उनका क्वेश्चन सेंड किया गया है कि उनका इनकम सर्टिफिकेट जो है वो डुप्लीकेट बता रहा है और अटेंडेंस जो है सेवेंटी फाइव परसेंट से कम लेस बता रहा है, तो इसमें हमें क्या करना चाहिए। ये बीटीसी के स्टूडेंट है। इस तरह से बहुत सारे जो है क्वेश्चन किए गए हैं, इन सभी का आंसर जो है आज इस वीडियो में मैं दूंगी। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पीएफएमएस। ठीक है, पीएफएमएस के, के का रिगार्डिंग जो भी आप लोग का अपडेट हो रहा है, जैसे कि पेंडिंग बाय पीएफएमएस हो रहा है, तो ये क्या है। देखो, पीएफएमएस का जो पेंडिंग आप लोगों का हो रहा है वो आप लोगों को वहाँ से फंड जो है रिलीज होता है, वहाँ से आपको फाइनेंस किया जाता है, वहाँ पे आपका चला जाता है। तो आपको अंडर आप बोल सकते हो ऑब्जर्वेशन है या फिर आपके डॉक्यूमेंट्स फाइनल स्टेज पर हैं, जहाँ से कभी भी जो है आप लोगों का वेरीफाइड कर दिया जाएगा एंड then आपका पैसा आ जाएगा। तो ये एक लास्ट प्रोसेस होता है जो कि scholarship का रहता है। इसमें इसका क्या है कि आपका सारा डॉक्यूमेंट सभी जगह से निकल के अब जहां से फंड रिलीज होना है वहां पे गया हुआ है। ठीक है, ये हुआ। अब इससे रिलेटेड पीएफएमएस से रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन एक आई हुई है कि पीएफएमएस का जो जो भी डॉक्यूमेंट्स जो है पेंडिंग बाय पीएफएमएस या ये सब आया हुआ है, इन लोगों का वेरिफिकेशन जो है तीन जनवरी से लेकर अट्ठारह जनवरी के बीच होने वाला है। तो जिन लोगों का भी स्टेटस में ये दिख रहा है कि पेंडिंग बाय पीएफएमएस है, इस तरह से दिखा रहा है, तो उन लोगों का स्टेटस तीन से अट्ठारह जनवरी के बीच में आप लोगों का सारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा और उसके बाद से वो स्टेटस जो है चेंज हो जाएगा, या तो वेरीफाइड हो जाएगा या तो रिजेक्ट हो जाएगा, जो भी तरीके से वो, लेकिन फाइनल स्टेज पे आपका डॉक्यूमेंट है और वहाँ से एक बार वेरिफिकेशन होना है। तो ये अब बस वेट कर लीजिए, तीन से अट्ठारह जनवरी के बीच में जो है पीएफएमएस वाले जहां जहां भी जितने भी स्टूडेंट का वहां पे पेंडिंग है वो सभी क्लियर कर देंगे। ये एक नया डेट, डेट जो है सामने निकल कर आ रहा है। अब हम ये क्वेश्चन सुनील राजपूत का लेते हैं। इनका कहना है कि इनका इनकम सर्टिफिकेट जो है डुप्लीकेट बता रहा है। देखो, इनकम सर्टिफिकेट जब भी हो तो एक साल से ज़्यादा का मत डालना, जितना आप नया इनकम सर्टिफिकेट उसमें अपडेट करोगे उतना ज़्यादा सही रहेगा। एक साल से पुराना तो जो है एक्सेप्ट नहीं करता है। अगर आपका छः महीने सात महीने पुराना है तो चल जाएगा। तो वहाँ पर आप देख लेना, कहीं ऐसा ना हो कि इनकम सर्टिफिकेट आपने एक साल से पुराना वाला जो है लगा दिया है जिसकी वजह से ऐसा कर रहा है, या कुछ ना कुछ सर्टिफिकेट में प्रॉब्लम हुआ है, तो जब भी करेक्शन डेट आएगा तो वहां से आप ठीक कर सकते हो। दूसरा है कि आपका अटेंडेंस जो है 75 परसेंट से कम बता रहा है, तो इसके लिए आपको कॉलेज जाना होगा। कॉलेज में जाकर के पता कीजिए कि आपका अटेंडेंस जो है कितना सेंड किया गया है, कि कॉलेज की तरफ से ये किया गया होगा, तो वहाँ से पता करना होगा और वहीं से करेक्ट भी करवाना होगा आपको।
कॉलेज की तरफ से ही आपको वहाँ से सही करवाना होगा, तब जा कर के आपका ये प्रॉब्लम जो है दूर होगा। तो जिन लोगों का अभी scholarship में जो भी प्रॉब्लम आ रहा है वो जल्द से जल्द यहाँ रेक्टिफाई कर लीजिए, क्योंकि अब scholarship आना स्टार्ट हो जाएगा। दो जो डेट है मैंने आप लोग को पहले भी इंफॉर्मेशन दी थी, पाँच को आज that means की, और फिर आप लोग का दस को ये में जो है आठ को दस को, ये जो पूरा जैन जान, जनवरी जाने वाला है, इसमें आप लोग का scholarship बहुत ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स का आएगा जिनका वेरीफाई हो चुका है, और जिनका वेरीफाई नहीं हुआ है वो वेरीफाई होने के बाद आएगा। सो, अभी scholarship से रिलेटेड अगर आप लोग को और भी कोई कंफ्यूजन बचा हुआ है तो आप इस वीडियो में कमेंट कर सकते हो या Instagram पे फॉलो करके हमें मैसेज कर सकते हो। फिर मिलूंगी, till then have a nice day.